गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम लोग पढ़ेंगे प्रतिभा से पाठ चार, कविता जाड़ा। जाड़ा अर्थात ठंड। तो ठंडी का मौसम कैसा होता है? चलिए कविता में पढ़कर हम समझते हैं। इसी कविता को एक बार हम टेक्स्ट बुक में पढ़कर देखते हैं। गया नवंबर शुरू दिसंबर, उछल कूदता भागा चंदर। अर्थात नवंबर चला गया और दिसंबर शुरू हो गया तो चंदर, जो कि इस लड़के का नाम है, उछल कूदता भागा चंदर, यानी वो दौड़ दौड़ के गया, लेकर आया स्वेटर दो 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 स्वेटर लेके आया, गरम कोट भी लाएगा वो, क्योंकि ठंड इतनी ज़्यादा है इसीलिए गरम कोट भी लेने गया। ओढ़ेगा वो गरम रजाई, नई रुई उसमें भरवाई, यानी गरम गरम रजाई ओढ़ेगा जिसमें उसने अभी अभी रुई भरवाई है, नई रुई भरवाई है, अर्थात नई रजाई सर्दियों के लिए बनवाई है। जाड़े की जब होगी किलकिल, खूब हंसेगा चंदर खिलखिल, अर्थात जब अधिक जाड़ा होगा तो चंदर को बहुत मज़ा आएगा और वो खूब हंसेगा। और पढ़ेगा यही पहाड़ा, आहा कैसा कैसे आया जाड़ा। यानी इतनी ज़्यादा ठंड होगी तो अक्सर ठंड में हम लोग भी ऐसे ही बोलते हैं, उफ कितनी ठंड है, आहा हा बहुत ठंड है। इसी तरह चंदर भी यही पहाड़ा पढ़ने वाला है। तो संदेश जाड़ा अपने साथ खुशियाँ लेकर आता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सबको पता होगा कि जाड़ों, जाड़े का मौसम बहुत खूबसूरत होता है और हम सबको बहुत पसंद होता है। जाड़े में हम अच्छे अच्छे पकवान, पकौड़े ये सब खा सकते हैं, जबकि गर्मियों में हम इन सबको अवॉइड करते हैं, नहीं खाते हैं। उसके बाद ये शब्दार्थ है जो आपको हर पाठ की तरह आपकी हिंदी की नोटबुक में लिखना है। ओढ़ना अर्थात किसी चीज़ से ढकना, जाड़ा यानी सर्दी या ठंड, रजाई छोटा लिहाफ जिसमें रुई भरी होती है, कोट अंग्रेजी ढंग का एक पहनावा, इन प्रश्नों के उत्तर आपको हिंदी की नोटबुक में लिखना है, जिन्हें मैं टेनों में भेजूंगी। अब हम आते हैं कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए, यानी ये कविता आपको दी हुई है और खाली जगह है वह आपको टेक्स्ट बुक में ही पूरी करनी है।